शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, आज हम आपको सुल्तान उल औलिया हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमत उल्लाह अलैहि की एक निहायत अहम करामत आपके साथ शेयर करने जा रही है। किस्सा कुछ यूँ है। एक मर्तबा दो आदमी आपस में लड़ रहे थे। उनमें से एक ईसाई था, दूसरा मुसलमान था। इस गली से शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमत उल्लाह अलैहि का गुजर हुआ। उन लोगों को लड़ता देखकर हुजूर ghous pak ने पूछा, क्या बात है, तुम लोग क्यों लड़ रहे हो? उनको देखकर मुसलमान शख्स बोला, उसने कहा, हुजूर ये शख्स ईसाई है और मुझसे कह रहा है मेरा नबी तुम्हारे नबी से ऊंचा है और हमारे नबी की शान में गुस्ताखी कर रहा है। मुसलमान आदमी बोला, हुजूर हम हज़रत ईसा का एहतराम करते हैं और तमाम अंबिया कराम हमारे नबी की अजमत को मानते हैं। आप ईसाई आदमी के पास गए और कहा, तुम्हारे पास क्या सबूत है कि तुम्हारे नबी हमारे नबी से अफजल है? वो शख्स कहने लगा, हमारे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दे को जिंदा कर देते थे और ये बात कुरान मजीद में भी मौजूद है। कुरान में कहा गया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को अल्लाह के हुक्म से जिंदा कर देते थे। आपके नबी की बारी में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ, इसलिए मैं कहता हूँ हमारे नबी अफजल है। इस ईसाई शख्स की ये बात सुनकर ghous pak दस्तगीर जलाल में आ गए और जलाल की हालत तारी हो गई। आप रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, हमारे नबी की शान और रुतबे को तुम क्या पहचानोगे?
मेरे आका का एक मोजिज़ा नहीं, हमारे नबी का देखना मोजिज़ा, चलना मोजिज़ा और बोलना भी मोजिज़ा है।
मैं नबी तो नहीं हूँ, लेकिन हम उम्मती मोहम्मदी के गुलाम हैं। अगर मैं आपके सामने किसी मुर्दे को जिंदा करके दिखा दूं तो क्या तुम हमारे नबी पाक पर ईमान ले आओगे? सरकार रहमत उल्लाह अलैहि की ये बात सुनकर ईसाई शख्स हैरान हुआ और कहा, मैं ईमान ले आऊंगा, मगर आप ऐसा करके तू दिखाए। सरकार आज़म रहमत उल्लाह अलैहि ने कहा, मेरे साथ चलो। आप रहमत उल्लाह अलैहि ने इस आदमी से फरमाया, ये एक गाने वाले की कब्र है जो गाना गाता था और गाना गाती दौरान इसकी मौत हो गई। ये जब गाना गा रहा था तब मौत ने इसको दबोच लिया। क्या हम इसको जिंदा करके दिखा दें? तो वो ईसाई हज़रत ghous azam रहमत उल्लाह अलैहि को फिर से हैरानगी से देखने लगा और कहने लगा, बिल्कुल इसको जिंदा करके दिखाए। इस आदमी के ये कहने की देर थी कि आपने हुक्म जारी किया कि अल्लाह के हुक्म से ई मुर्दे तू जिंदा हो जा। अचानक कब्र फटी और वो Murda Zinda Ho Gaya. हजूर की करामत देखकर ईसाई की आंखें खुली की खुली रह गई। वो उसी वक्त गिर पड़ा और ईमान ले आया।